हाय गाइस, कैसे हैं आप सब लोग? अनअकैडमी शौर्य और विवेक पर आप सबका बहुत बहुत स्वागत है इस यूट्यूब चैनल के ऊपर, ठीक है। और आज मैं आपसे जो बात करने आया हूँ इसके ऊपर है कि एक बहुत ही पर्टिकुलर डाउट है regarding the certificate number. Certificate number जो हमें form में डालना है, काफ़ी सारे लोगों का यही क्वेश्चन बार बार आ रहा था कि Certificate Number में क्या डालें। तो जैसे आप अपने टेंथ का या ट्वेल्थ का या ग्रेजुएशन की डिग्री का एक नंबर होता है जो आपको कोने पे लिखा हुआ मिलेगा, ठीक है। अगर आपके पास डिग्री नहीं आई है या आपके पास प्रोविजनल डिग्री नहीं आई और आपके पास ये नंबर नहीं है, तो आप अपने मार्कशीट का नंबर डाल दीजिए, जो आपकी फाइनल ईयर मार्कशीट है जो आपने पास करी है उसका नंबर डाल दीजिए। अगर आपके पास वो भी नहीं आई है अभी और आपके पास इनरोलमेंट नंबर है तो आप अपना इनरोलमेंट नंबर डाल दीजिए। आपके पास इनरोलमेंट नंबर भी नहीं है तो आप अपना रोल नंबर डाल दीजिए। बेसिकली इन चीज़ों की रिक्वायरमेंट इसलिए है क्योंकि later on if they want to check up with the university तो पता लग जाए कि जिस स्टूडेंट ने ये form भरा है ये वही है जिसने डिग्री कंप्लीट करी है। That is the requirement. और लेटर ऑन जब आपकी टीयर वन की स्टेज खत्म होगी, टीयर टू की स्टेज खत्म होगी, यानी कि एमसीक्यू पेपर खत्म होगा, उसके बाद आपका टीयर टू के लिए क्वालिफाई हो जाते हैं, तो एसे, प्रेसी और कॉम्प्रीहेंशन के पैसेज को जब आप उस एग्जामिनेशन को क्वालिफाई कर जाएंगे और टीयर थ्री इंटरव्यू के लिए जाएंगे तो वहाँ पर भी वो आपकी डिग्री का वेरिफिकेशन करेंगे और लेटर ऑन भी वो वेरिफिकेशन वगैरह करते हैं वंस you get selected. तो IB का वेरिफिकेशन प्रोसेस काफ़ी थॉरो है। तो मैं बस आपको यही बताना चाहता हूँ कि please the chronology is very simple कि अगर आपको Certificate Number डालना है तो डिग्री के ऊपर Certificate Number है, अगर वो नहीं है uh, तो certificate number oblique serial number, अगर डिग्री नहीं है तो प्रोविजनल डिग्री का डाल दीजिए। प्रोविजनल डिग्री नहीं है और आपके पास फाइनल ईयर की मार्कशीट है तो फाइनल ईयर मार्कशीट का आप सीरियल नंबर डाल दीजिए या Certificate Number जो भी कोने पर लिखा रहता है, ऊपर हो सकता है नीचे हो सकता है, अब हर एक यूनिवर्सिटी के हिसाब से होता है। अगर आपके पास वो नहीं है तो भैया इनरोलमेंट नंबर डाल दीजिए, वो भी आपके पास नहीं है तो रोल नंबर डाल दीजिए। तो मैंने आपको तीन चार चीज़ें बता दी हैं जिसके हिसाब से आप इसको आराम से डाल सकते हैं। एक डाउट ये आ रहा था कि सर हमने form में गड़बड़ कर दी है तो क्या हम दोबारा फिलअप कर सकते हैं, क्योंकि उसमें लिखा हुआ है मल्टीपल एंट्रीज। अगर आप IB से भी वेरीफाई करेंगे, एक गलत form भरकर भर दिया है आपने, गलत डिटेल्स डाल दी तो ऑब्वियसली आपको दोबारा form भरना पड़ेगा। मल्टीपल एंट्रीज वाला इशू बस यही कि आप ये नहीं कि पाँच बार दस बार form भरे जा रहे हैं, but if you have filled up the form once wrong, मान लीजिए आपने अपने रोल नंबर गलत डाल रखे हैं, आपने अपने एड्रेस गलत डाल रखे हैं, तो वो लेटर ऑन आपको एडमिट कार्ड से लेकर हर चीज़ में प्रॉब्लम हो सकती है, ठीक है, वो वेरीफाई अगर कुछ करें तो। अगर आपने एक बार form गलत भर दिया है तो दोबारा भर दीजिए। और जिनकी भी Payment Issue आ रहा है, देखिए IB का जो सर्वर है वहाँ पर काफ़ी ज़्यादा भीड़ है, दो हज़ार वैकेंसीज काफ़ी तीन चार सालों बाद आई हैं, रादर दो हज़ार वैकेंसीज तो दस साल बाद ही मान लीजिए, क्योंकि इतनी भारी वैकेंसीज तो IB की पहले कभी आई ही नहीं है। Even when I got recruited two thousand ten से लेकर टू थाउजेंड सेवनटीन तक लगातार IB के एग्जाम्स और वैकेंसीज आई। उसके बाद ट्वेंटी ट्वेंटी के अंदर अब वैकेंसीज आई हैं जिसका एग्जामिनेशन ट्वेंटी ट्वेंटी वन में होगा, तो करीबन तीन साल तो आप मान ही लीजिए।
जो मोटा मोटा डिफरेंस रहा है। तो इसलिए बहुत सारे लोग इसके लिए अप्लाई कर रहे हैं, सर्वर पे बहुत भीड़ है, तो काइंडली थोड़ा वेट करिए। IB को आप एक बार मेल कर दीजिए, जी मैंने form भर दिया है, और या फ़ोन कर दीजिए ये दिक्कत आई है। और थोड़ा अपने जो मेल आता है, जैसे आप form भर देते हैं तो उसके बाद मेल आता है कि भैया आपका form सबमिट हो चुका है। किसी किसी लोगों को ये आ चुका है, किसी किसी लोगों को ये देर से आ रहा है, तो please wait for it. Ninth of January तक का भरने का टाइम है आपके पास, ठीक है। So please wait for it, that is what I wanted to tell. First was that, तो यानी कि डिग्री हो, प्रोविजनल डिग्री का नंबर, अगर मतलब अगर मैं क्रोनोलॉजी ऑर्डर से चलूँ जिसका ये डिग्री Certificate Number वाला इशू है, रीटरेट कर रहा हूँ पॉइंट्स को, तो आप serial number oblique certificate number डाल दीजिए, डिग्री का डिग्री नहीं तो प्रोविजनल डिग्री का, या थर्ड ईयर मार्कशीट का नंबर डाल दीजिए, या फिर एनरोलमेंट नंबर, या फिर रोल नंबर, जो भी इनमें से आपके पास अवेलेबल हो। Preference should be given to the serial और Certificate Number as they asked. अगर वो नहीं होगा तो मैं उसके आगे के बता रहा हूँ। दूसरा जो आपका डाउट था Regarding कि वो form सबमिट नहीं हो रहा है पैसा वगैरह का, वो भी मैंने आपको क्लियर कर दिया। And one more was there which I have clear, ठीक है। सो अभी मैं दिल्ली से बाहर आया हूँ, तो इसलिए अलग अलग जगहों पर रिकॉर्डिंग करके आपको ये वीडियोस भेज रहा हूँ ताकि आपका form आराम से भरा जा सके। एक इंपॉर्टेंट चीज़, थर्टी फर्स्ट दिसंबर को, यानी इस साल के लास्ट दिन भी मैं एक सेशन लूँगा अपने चैनल शौर्य विवेक पर, जहां पर आपकी ये छोटी मोटी क्वेरीज है उनको मैं रिजॉल्व करूंगा। मेडिकल और फिजिकल स्टैंडर्ड्स का मैं एक अलग से सेशन भी लूँगा, ठीक है। बाकी बहुत सारे वीडियोस अब तक आ चुके हैं Regarding salaries, notification, IB is a risky job वगैरह वगैरह। और मेरा वीडियो एक और रिलीज होगा सून, जिसके अंदर मैंने बात करी है कि why did I leave the Intelligence Bureau. So guys thank you very much. I hope आपके कुछ सवालों का आपको जवाब मिला होगा। धन्यवाद। फिर मिलेंगे शौर्य विवेक चैनल पर। इंटेलिजेंस ब्यूरो के और भी बहुत वीडियोस आने हैं। Please share this video, subscribe this channel और घंटी के आइकॉन को बिल्कुल दबाइए ताकि आपको नोटिफिकेशन मिलती रहे और IB से related content, CDS, CAPF examination से रिलेटेड कंटेंट आपको इस चैनल पे मिलता रहेगा। सो धन्यवाद, थैंक यू वेरी मच, ठीक है।